नब्बे के दशक में टीवी पर एक सीरियल आया, नाम था Chandrakanta. रिलीज होते ही ये सीरियल घर घर में देखा जाने लगा। इसकी जमकर प्रशंसा हुई, लोगों का खूब प्यार भी मिला। देवकी नंदन खन्नी द्वारा लिखित उपन्यास Chandrakanta के ऊपर ये सीरियल बनाया गया था। Chandrakanta के जरिए कई एक्टर्स को पहचान मिली तो वहीं कई एक्टर्स को उनके किरदार के नाम से ही जाना जाने लगा। आज हम आपको लेकर चलते हैं उसी Chandrakanta की दुनिया में। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रीटा और आप देख रहे हैं Nedrick Entertainment. आज की वीडियो में मैं आपको Chandrakanta के टॉप सेवन एक्टर्स के बारे में बताऊंगी कि अब वो कैसे दिखते हैं और क्या करते हैं। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी कर लीजिए। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक कर लीजिएगा और अपने फेवरेट एक्टर का नाम कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। Chandrakanta में शाहबाज खान ने कुंवर वीरेंद्र विक्रम सिंह का किरदार निभाया था। वो इस किरदार की बदौलत काफी फेमस हुए। इस सीरियल के बाद उनके पास ढेर सारे प्रोजेक्ट्स आ गए। उन्होंने कई सीरियल और फिल्मों में भी काम किया और अभी भी कई शोज में नजर आते हैं। हालांकि शाहबाज खान का लुक काफी बदल गया है। ग्लैमर वर्ल्ड में कई स्टार सफल हो जाते हैं। बहुत से ऐसे सितारे भी हैं जो सफल होने के बावजूद इस चकाचौंध भरी दुनिया से खुद को थोड़ा दूर कर लेते हैं। Chandrakanta में राजकुमारी Chandrakanta का रोल निभाने वाली एक्ट्रेस शिखा स्वरूप उन्हीं में से एक हैं। उन्हें इस शो से काफी प्रसिद्धि मिली। उन्होंने कई सीरियल्स और फिल्मों में भी काम किया, जिनमें तहलका, पुलिस वाला गुंडा, पुलिस पब्लिक, नागमणि, कायदा कानून और प्यार हुआ चोरी चोरी जैसे नाम शामिल हैं। इसी के साथ इस सीरियल में चुनारगढ़ के राजा शिवदत्त का किरदार मशहूर एक्टर पंकज धीर ने प्ले किया था। पंकज धीर उससे पहले महाभारत में कर्ण का रोल प्ले कर चुके थे। ऐसे में राजा शिवदत्त के किरदार में ये काफी बेहतरीन लगे थे। वो अभी भी फिल्मों में एक्टिंग करते हुए दिखाई पड़ते हैं। Chandrakanta में क्रूर सिंह का किरदार अखिलेंद्र मिश्रा ने निभाया था, जो काफी जानदार था। इसके बाद अखिलेंद्र मिश्रा खूब पॉपुलर हुए। Chandrakanta के बाद उन्होंने कई सारे टीवी सीरियल्स और फिल्मों में काम किया था। वहीं अब अखिलेंद्र मिश्रा विलन समेत नेगेटिव रोल के लिए काफी मशहूर हो गए हैं। अब उनका लुक भी पहले से काफी ज्यादा बदल गया है। इस सीरियल में बद्रीनाथ का किरदार इरफान खान ने निभाया था। उन्हें उनके किरदार के लिए काफी सराहना भी मिली थी। इरफान ने बॉलीवुड में लीड एक्टर के तौर पर कई फिल्मों में काम किया, इंडस्ट्री को सुपर हिट्स दिए। भले ही आज वो हमारे बीच नहीं है, लेकिन उनके किस्से आज भी हर जगह सुनाई पड़ जाते हैं। राजेंद्र गुप्ता ने Chandrakanta में बेहतरीन एक्टिंग की थी। उन्होंने इस सीरियल में पंडित जगन्नाथ का रोल निभाया था। राजेंद्र अभी के समय में बॉलीवुड के जाने माने एक्टर और डायरेक्टर हैं। इस मशहूर सीरियल में दुर्गा जसराज ने रानी कलावती का नेगेटिव रोल प्ले किया था। इस किरदार से वो घर घर में फेमस हो गई थी। Chandrakanta के बाद उन्हें कई सीरियल्स और फिल्में मिली और हर किरदार में दुर्गा जसराज का किरदार जबरदस्त रहा। वेल, आपको Chandrakanta शो कैसा लगता था हमें जरूर बताइएगा। बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।